शिम धूम रेमेडिस में आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे मा शिवरात्री के कथा के बारे में प्राशीन काल में एक चित्रभानु नामा के एक शिकारी रहनता था जानवरों की हत्या करके वह अपने पूरे परिवाल का पालन किया करता पर उसने किसी से कर्ज लिया हुआ था और वो जो कर्ज देने वाना व्यक्ति जो सावकार था उसको बहुत परिशान कर रहा था और परिशान करे हुब क्यों न वो समय पर रिंण नहीं चुका पा रहा था इस पर प्रोधित होकर सौम्कार ने एक दिन शिकारी को शिव मठे मंदी बना दिया अब इतफाक उस दिर ये था कि उस दिर महाशिवरात्री हुँ शिकारी दियान हमग नहो कर शिव समदी शारी जिसी धानमीक बाते बताई जा रही ती वाले में सारी बाते सुनता चला जा जा रहा है चतूर दसी को उसने शिवरात्त्री व्रत की पूरी कता सुने शाम होते ही साउटकार ने इससे अपने पास बुलाया और इन चुकाने के विसे में बात की तो फिर जो शिकारी था उसने प्रॉमिस किया की हम आपको एक या दो दिन में पूरा करज वापस कर देंगे और ये बचन देकर वहां से जान छोड़ाया उसके अब उसके रोज की दिन्य चरिया थी शिकार खिलने के उचला गया जंगल में शिकार करने के लिए क्योंकि उसी से भाई उसको रुड़ी लुटी होई चलता था लेकिन पूरा दिन जिए रहने के कारण उसकी हालत खराबती हुख ब्यात थे उसकी हालत खराबती और व्यापूल भाव शिकार ढूनता हुआ बहुत दूर निकल गया जंगल जब अन्दकार होन लगा तो उसने विचार किया कि ए राद तो जंगल में ही मितानी पड़ेगी और कोई रास्ता ह वह वन में एक तलाव के किनारे एक बेल के पेड़ पर चड़ गया है और सुझा कि चलो यहीं पर रात गिदाएंगे और सुबह का इंविजार करते हैं और हो सकता है रात को अगर कोई जानवर मिल गया तो उसका शिकार कर लेंगे उसकी दिमाग में मात भी ही नहीं पार थ कि उशी वेल ब्रिच के नीचे शिवलिंग है और वो शिवलिंग विलव पत्तों से ढखा हुआ था वेल के पत्तों से ढखा हुआ शिकारी को उसका पता ही नहीं चला अभी पढ़ाओ बनाते से में उसने जो टहनिया तोड़ी विससे योग से शिवलिंग पर गिरती चली इस प्रकार दिन पर भूखे प्यासे शिकारी का वरत हो गया तो उसने वरत वाला उप्शन पूरा कर लिया और शिवलिंग पर विलव पत्ते चड़ते चले गए तो एक पहर रात्री बीच जाने पर एक गर्वनी तलाव पर पानी पीने पूंची गर्वनी हीरनी पियो शि आप दो जीरों की हत्या करोगे जोगी ठीक नहीं है मैं बच्चे को जम देकर सिखने तुम्हारे पात आजाओंगी उपस्तित हो जाओंगी तब मुझे मार लेना शिकारी ने प्रतेंचा धिली कर दी और हिरनी जंगली जानियों में नुफ्त हो गई प्रतेंता चड़ाने का पूजनता वो भी संपन हो गया उपवास पुरा हो गया प्रतंपहर का जो पूजनता हो संपन हो गया उसके बाद कुछ तेर बाद एक और हिरनी उदर से निकली शिकारी की प्रसंद्दा का ठीकाने नहीं रहा बोले चलब एक गई दूस्री आली समी बारने पर उसमें धनुष परफिल वाल चड़ाया तब उसे देखकर हीर ने बिनमर्ता पुर्वक निवेदन किया कि है शिकारी मैं थोड़ी दिर पहले रितू से निवरित हुई हूँ का मातूर अपनी प्रेमी की खोजे में बटक दी हूँ मैं अपने पती से मिलकर सिक भी तुम्हारे पास आजाऊंगी उसके बार मुझे मार लेना शिकारी ने उसे भी चाने दिया तो दो बार शिकार को फुकर उसका माता ठंका वो चिंता में बढ़े गया रात्री का आख्री पहर बीतरा था अब इस बार भी जब उसने धनुष उठाया तो धनुष जब इठाया तो उसके हाथ वा आते और इधर जो हिले डुले तो कुछ वेल पत्र गिरे और वेल पत्र सीवे जागे शिवलिंग पर गिरे और अंजाने में उसका दूसरा पहर का पूजन्दी संपन हो गया तब ही कन हिरनी अपनी बच्चों के साथ ज़र सुने लिए शिकारी बोला बहुत आज तो क्रिस्मत हाथ साथ में है यह सुर्णी मबसर है उसने धनिस पर तीर चड़ाने में देरे ने लिगाई वो तीर छोड़ने ही वाला था कि हिरनी बोली है शिकारी मैं इन बच्चों को इनकी पिता के हवाले करते लौट हूँ इस समय मुझे मुझे मत मारो वरना मेरे बच्चे अनात हो जाएंगे इने पिता इनके नहीं बिलता हैंगे शिकारी हसार बोला कि सामने आए शिकार को छोड़ तो मैं ऐसा मुर्ख आदमी नहीं हूँ इससे पहले में दो वर अपना शिकार खोच चुका हूँ मेरे बच्चे भूख प्यासे वेपर हो रहा हूँ उस्तर में हिरनी बोली कि यसे तुम्हारे बच्चे कि ममता तुम्हें सता रही है ठीक वैसी मुझे भी है इसलिए है शिकारी मेरा बिस्वास करो मैं इने इनके पिता के पास शोड़कर प्रतिग्या करती हूँ कि मैं तुम्हारे पास वापस हाँगे फिर तो मुझे मान लेना और अपने परिवार का पालन कोशन कर लेना हिरनी का दीन सुर सुनकर ही शिकारी को उसके द्या लगी और भुलागी ठीक है चाओ मिल्कनी को उसने जानी दिया अभी शिकार के अभाव में तद भूप्याद से व्याकुल शिकारी अंजाने में बेल प्रच पर बैठा हुआ बेल पत्र तोड़ तोड़ कर नीचे ठीकते जा रहा तो इसको फ्रस्टेशन लेवल के रहा है अभी पॉफ होटनी की हुई तो एक हिष्ट पिष्ट मर्व उसी रास्ते पर आया शिकारी ने सोचा कि किसका तो शिकारो आपर शिकरेगा शिकारी कितनी प्रच देखकर मुर्व बिनित स्वर में बोला कि यह शिकारी मैं तो तुम्हारे सामने हूँ जब चाओ मार सकते प्रच तुमने मुझे मुझे पुर्व आने वाले च्कार भी मुष्क्षे को मारने है तो तुम्हिए मैं विलमो मत करो करो क्यों भी अपनी तीन इंस थीन एन को स्ट ह मिलमो को कि इस तीनों को मारने को तो ताकि मुझे व्योग में एक चन भी दुखने देना पड़े। मैं उन हिरणियों का पती हूँ, यदि तुमने उन्हें जीवन दान दिया है तो मुझे भी कुछ चन के लिए जीवन देने की किर्पा करो। मैं उनसे मिलकर तुम्हारे समझ उपस्तित को चाहूँ और यही ही नहीं, अगर तुमने उन्हें इस विद्ध छोड़ाया और उन्हें भी यही प्रामिस किया होगा तुम इन तीनों के साथ में तुम्हारे पात्रों। मुरिक के बाद सुनते हैं शिगारी के सामने पूरी राथ की घटना चपनु भूगी। उसने सारी कथा मुरिक को सु होड़ा है वैसे मुझे भी जाने दो, मैं उस सब को तुम्हारे सामने इसे के लिए पस्तित करूँगा। उपस्तित होता हूं उन सब के सारी। शिकारी ने उसे भी जाने किया और इस परकार प्राता हो गी। उप्वास, रात्री, जाग्रन तता शिव लिंग पर बेलपत शिवरात्री का वास हो गया। थोड़ी दिर वाद अमरिक सब परिवार शिकारी के समच पस्तित हुआ। ताकि वह उन सब का शिकार कर देए। कि दुजंगली पश्यों की ऐसी सत्यता, सात्रिक्ता और सामोही प्रेम भावना देखकर शिकारी को बड़ी खिलानी देए। उस हो अमरिक परिवार को शिवन दाम दिया। तो अन्जाने में शिवरात्री का उब्रत पालत करने पर शिकारी कोमक्ष की प्राथी कुरती बुद। जब रित्यू में यंदू उसको जीवन को लेने के लिए तो शिव गणों ने उन्हें वापत दीज दिया और शिकारी को शिव लोग लेकर गए शिव जीवित के किरपा से ही अपने इस जनम में राजा चित्रभानू अपने पिछले जनम को याद रख पाए सतमा शिव राजंगे के महत को जानकर उनका अगला जनम में भी पादम करता है तो यही के चित्रभानू तो यह होता है शिव राती का मॹयमा जाने अंजाने में अगर हम सीव लिए अभ्वान तो पूजा उने स्विकार होता और खासमें शिवी जी ताचात भूले बाले शंकत बगवाने अब शिकारी के एक अत्वनों सार महादेव पुजारें जाने में केग अवर्ट कफल देते ही है और वास्तव में महादेव शिकारी की दया भाव से प्रसंद हो अपने परिवार क इक रष्ट का ध्यान गुतिए भी शिकारी ने मरी की परिवार को जाने दिया उसे अपने परिवार की चिंता नहीं उसने दूसरे के बारे में सोचे यह करुणा ही वस्तुता उस शिकारी को उन पंडित और पुजारियों से उत्किष्ट बना देती है जो कि सिर्फ रात्र इसकार्त यह नहीं कि शिव किसी प्रकार से किये पुजन को शिकार कर लेते हैं अत्व भोले ना जाने अन जाने वह पुजन में घेद नहीं कर सकते हैं वास्तव में वह शिकारी शिव पूजन करी नहीं रहा था इसका अर्थ यह भी हुआ कि किसी तरह से किसी भी फल की कामना भी नहीं कर रहा था कोई कामना नहीं था, कोई पूजा भी नहीं थी उसने मिर्क प्रिवार को समय एवन जीवन दान दिया जो कि शिव पूजन के समान है शिव का अर्थी है कल्यान करना शिव का अर्थी है कल्यान होना वो निर्फ प्राणियों कल्यान करने के कारण ही वो शिव तत्व को जान पाया और उसका शिव से साथ चाहत कार हुआ तो परोग कार करने के लिए महाशिवरात्री का दिन होना आवश्यक नहीं है महाशिवरात अगर हम उन परम कल्यानिकारी आशुतोष भगवार में सुन को लीन करते हैं तो हर दिन हवाइले महाँ शिवराती जैसा कल्यान मारका अनुसर्ण करें वही शिवराती का सच्छा हो रहते हैं तो धन्यवाद आप हमारे चैनल के सबस्क्राइब करें और अपने कमेंड़े दीचिए धन्यवाद